नमस्कार दोस्तों, मैं uday lad फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी के चहेते चैनल INDIAN murgipalan में। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई एवं मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। तो दोस्तों, खेती किसानी में सबसे बढ़िया व्यवसाय है दोस्तों मुर्गी पालन का, लेकिन देसी मुर्गी पालन हो या हो कावेरी, गिरिराज, वनराज, ग्रामप्रिया, उसके साथ ही दोस्तों Satpura, Pathardi, BB three hundred, black Australorp, Kadaknath, कौन सी भी मुर्गी का अगर आपका फार्म हो दोस्तों, तो आप सभी भाइयों के लिए आज का वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बेहद महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर आज का यह वीडियो आप अंत तक देखेंगे दोस्तों तो 100% आपको एक ऐसी दवा का नाम पता चल जाएगा दोस्तों कि जिसका इस्तेमाल मुर्गी पालन में करना बेहद जरूरी है, और साथ ही में दोस्तों कि जिसका इस्तेमाल करके आप 100% मुर्गी पालन में आने वाली हर बीमारी को आने से पहले ही रोक सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों कि अगर हमारी मुर्गी में वह कौन सी भी बीमारी आ चुकी होंगी दोस्तों, तो बीमारी पहचान में अगर ना आ रही हो तो ऐसे सिम्टम में, ऐसे स्थिति में दोस्तों आपको अगर डॉक्टर नहीं मिल रहा हो तो मुर्गी के फार्म में या मुर्गी पर आने वाली हर रोग का वहां पर बेसिक एक ही इलाज है दोस्तों, लेक्झीन पावडर। हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, लेक्झीन पावडर। तो दोस्तों हम इसे यहां पर 100% मुर्गी पालन में हर बीमारी का एक ब्रह्मास्त्र कह सकते हैं, यानी कि हमारे मुर्गी के फार्म पर बीमारी अनेक हो लेकिन इलाज सिर्फ एक लेक्झीन पावडर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल किस तरह से किया जा सकता है, कितना उसका हम टोटली प्रमाण ले सकते हैं दोस्तों, और छोटे चूजे या बड़ी मुर्गियां या हमारे पास हो 500, 1000, 2000 का फार्म या हो हमारा छोटा सा 5, 10, 15, 20 मुर्गियों का फार्म, तो इन सभी परिस्थितियों में हम लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, और लेक्झीन पावडर कौन-कौन सी स्थिति में हमें देना चाहिए, और लेक्झीन पावडर कौन-कौन सी बीमारियों पर वहां पर अच्छा खासा हमें इफेक्ट दिखा सकता है। दोस्तों अगर आप सभी भी यह जानना चाहते हैं और आज तक आपने लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल नहीं किया है तो दोस्तों आप सही जगह पर आ चुके हैं। आज आपको लेक्झीन पावडर के बारे में टोटल जानकारी बारीकी से विस्तृत मिल जाएगी। तो दोस्तों यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देखिए। वीडियो अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और साथ ही में दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Insta का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों, और लिंक शेयर कर सकते हैं। और सब्सक्राइब अगर आपका रहा होगा तो वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए, वहां पर एक निशान दिखेगा दोस्तों, वह निशान सब्सक्राइब का है, वह निशान लाल होता है, उसको टच करने के बाद कलर चेंज होकर बगल में एक घंटी आती है दोस्तों, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर आप ऑन कर देंगे दोस्तों तो आपको आने वाला हर वीडियो मिलता रहेगा, जिससे कि आपके ज्ञान में बढ़ोतरी होगी दोस्तों, और बढ़ने वाला ज्ञान बहुत ही हितकारक होता है हमारे मुर्गी पालन या कौन से भी व्यवसाय के लिए। और कुछ समस्या इसके साथ साथ दोस्तों वीडियो देखते हुए या हमें असल में मुर्गी पालन के फार्म में आती है दोस्तों, तो आप बेझिझक यहाँ पर यह शिकायतें समस्याएं दोस्तों हमें कमेंट सेक्शन के द्वारा भेज सकते हैं। आपकी हर शिकायत समस्या का जवाब आपको आने वाली वीडियो के साथ दिया जाएगा, लेकिन वह जवाब देखने के लिए सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑल कर दीजिए, बस इतना ही। तो दोस्तों देखिए, लेक्झीन पावडर असल में क्या होता है, इसका इस्तेमाल कैसे किया जाता है, लेक्झीन पावडर क्यों मुर्गी पालन में ब्रह्मास्त्र कहा जाता है, इसका विस्तृत विश्लेषण अभी देखते हैं। तो दोस्तों मुर्गी का जो व्यवसाय है या कौन सा भी व्यवसाय हो दोस्तों, वह बीमारी से तो अछूता नहीं है, यानी मुर्गी पालन के फार्म में भी बीमारियां सौ प्रतिशत आती है। इन बीमारियों की बात करेंगे दोस्तों, हमारे पास पांच मुर्गी, दस मुर्गी, पंद्रह, बीस, पचास, पांच सौ, हजार, दो हजार या पांच पांच हजार तक तक भी हमारा फार्म हो दोस्तों, तो भी हमारे पास बीमारी आ सकती है। लेकिन बीमारी अगर आने से पहले हमने लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल समय समय पर किया दोस्तों, तो हम आने वाली बीमारी से सत्तर से अस्सी प्रतिशत तक छुटकारा पा सकते हैं। और साथ ही में दोस्तों कि अगर हमारे मुर्गियों पर बीमारी आ चुकी है, हमें वह बीमारी पहचान में नहीं आ रही है, और साथ ही में दोस्तों अगर हमें डॉक्टर की सहायता मिल भी नहीं रही है, तो दोस्तों हमें बेझिझक वहां पर मुर्गियों को लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल करके वहां पर हम उस बीमारी से मुर्गी पालन में जो मुर्गियां दोस्तों उसका छुटकारा पा सकते हैं उस बीमारी का। तो देखो दोस्तों, पहले जान लेते हैं कि फिर लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल करे तो कैसे करे, कितना प्रमाण ले, यह पहले जान लेते हैं दोस्तों। तो लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल पहले हम जान लेते हैं दोस्तों कि यह पाउडर के इसमें आता है दोस्तों पैकिंग में, और हमें क्या करना है कि एक लीटर साफ पानी लेना है दोस्तों, और उस एक लीटर साफ पानी में वहां पर हमें दो ग्राम लेक्झीन पावडर इस्तेमाल करना है दोस्तों। यानी कि एक लीटर पानी अगर हमारे पास हो तो उसमें हमें दो या ज्यादा से ज्यादा ढाई ग्राम तक लेक्झीन पावडर वहां पर हमें क्या है दोस्तों मिलाना है। और यह पूरा जो घोल जब एक जान हो जाएगा दोस्तों, तब हमें यह ड्रिंकर के सहायता से हमें मुर्गी को देना है दोस्तों। यानी कि हमें क्या करना है कि मुर्गियों को जो हम पानी देते हैं हर दिन ड्रिंकर के द्वारा दोस्तों, उस ड्रिंकर में हमें एक लीटर पानी लेना है और दो से लेके ज्यादा से ज्यादा ढाई ग्राम तक लेक्झीन पावडर लेना है, इस घोल को मिलाना है और पीने के लिए मुर्गियों के सामने रखना है दोस्तों। लेकिन एक बात बोलता हूं दोस्तों कि लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल ना दो ग्राम से नीचे होना चाहिए, यानी दो ग्राम से कम भी नहीं और तीन ग्राम से ज्यादा भी नहीं, नहीं तो लेक्झीन पावडर का इफेक्ट कम भी हो सकता है दोस्तों। इसलिए यह बात जान लो कि लेक्झीन पावडर असल में बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन कोई भी चीज तब तक ही अच्छी होती है जब तक वह प्रमाण में रहे दोस्तों।
और एक बार प्रमाण कम या ज्यादा हो गया तो उसका हमें साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकता है। इसलिए कम से कम दो ग्राम एक लीटर शुद्ध पानी में और ज्यादा से ज्यादा ढाई ग्राम। अब बात आती है दोस्तों कि ड्रिंकर अगर पांच लीटर का हो तो क्या करे। तो दोस्तों इसको गुना भाग कर दे, पांच लीटर का ड्रिंकर हो ना तो दस ग्राम हम यहाँ पर दस से लेके बारह ग्राम तक यहाँ पर जो है दोस्तों कि पांच लीटर के पानी में दस से बारह ग्राम लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि जो बीस ग्राम की लेक्झीन पावडर की जो वहां पर दोस्तों पाउच आता है उसको टोटली बीस ग्राम का अगर पाउच हो दोस्तों तो वह दस लीटर में टोटली हमें घोल मिलाकर वहां पर मुर्गियों के सामने रखना है। लेकिन सामने रखते हुए एक बात और ध्यान में रखनी है दोस्तों कि अगर आपकी मुर्गियां सौ, दो सौ, पाँच सौ, हजार, दो हजार, पाँच हजार यानी कि आपकी मुर्गियां क्वांटिटी में अगर हो तो दोस्तों हमें क्या करना चाहिए कि मुर्गियां बल्क में हो, क्वांटिटी में हो दोस्तों, तो शाम के वक्त उनके सामने से ड्रिंकर हटा देने हैं दोस्तों। क्योंकि क्या होता है कि शाम में अगर हम उन्हें पानी देंगे तो मुर्गी सुबह सुबह पानी पीगी क्या? सौ प्रतिशत नहीं दोस्तों। फिर ऐसे में अगर शाम को आप मुर्गियों को पानी नहीं देंगे दोस्तों तो उनको प्यास लगेगी और इस प्यास के साथ अगर लेक्झीन पावडर मिश्रित हो दोस्तों तो सुबह सुबह छः सात बजे अगर आप यह घोल उन मुर्गियों को दे दे दोस्तों तो आपका काम सौ प्रतिशत हो गया, यानी कि आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। एक बार आपकी मुर्गियों ने पूरा पानी पी लिया दोस्तों तो उनके शरीर में लेक्झीन पावडर चला जाएगा और लेक्झीन पावडर अपना काम शुरू कर देगा। अगर आपके पास दोस्तों मुर्गियों की संख्या लिमिटेड है या सीमित है दोस्तों तो आप डायरेक्ट मुर्गियों के मुंह में भी वहां पर जो है दोस्तों सिरिंज के इस्तेमाल से भी आप लेक्झीन पावडर डायरेक्टली जो है दोस्तों पानी में मिक्स किया हुआ है उसका डोज दे सकते हैं दोस्तों। जिससे क्या होता है कि यह लेक्झीन पावडर अगर मुंह से दिया जाए तो डायरेक्टली उसका जो है दोस्तों संपर्क होता है वो बॉडी में आता है मुर्गी के, और ये मुर्गी के बॉडी में संपर्क आ गया दोस्तों तो उससे बहुत सहायता होती है। और लेक्झीन पावडर का ऐसा इस्तेमाल करने से मुर्गी बहुत अच्छी जो उसकी सेहत होती है दोस्तों वह और अच्छी बढ़ती है। और जो इसका टोटल ये है दोस्तों जो हम रिजल्ट बोल सकते हैं वह रिजल्ट जो पानी में दिया जाता है लेक्झीन उससे वहाँ पर दुगना या तीन गुना भी होता है। लेकिन अगर अगर हमारे पास जो मुर्गियाँ ज़्यादा हो, चलो वह पचास सौ दो सौ पाँच सौ, तो इन सभी मुर्गियों को हम डायरेक्टली मुंह से नहीं दे सकते क्योंकि इसको बहुत समय लगता है एक एक पकड़ कर देने में, इसलिए हमें क्या ड्रिंकर के द्वारा ही देना है। अभी और एक बात आती है कि चलो हमने सुबह सुबह दे दिया, शाम में नहीं दिया, उसके बाद दो से लेकर ढाई ग्राम, यह बात तो सबसे बढ़िया है दोस्तों।
लेकिन हमें और एक बात ध्यान में रखनी है कि लेक्झीन पावडर फिर हमें हफ्ते में इस्तेमाल करना है, महीने में या पंद्रह दिन में। तो दोस्तों आप एक बात जान लीजिए कि हर पंद्रह दिन में कम से कम आपको लेक्झीन पावडर दो दिन कंटिन्यूअस देना है दोस्तों। आपको क्या करना है कि आने वाली एक तारीख को दिया तो दूसरी तारीख को देना है और पंद्रह दिन का गैप लेना है और उसके बाद क्या है दोस्तों वहाँ पर सोलह और सत्रह तारीख को देना है। जिससे क्या होता है कि मुर्गियों के शरीर में अगर कुछ वीकनेसेस हो दोस्तों, बीमारियां हो तो वह अपने आप दूर हो जाएगी। इसलिए दोस्तों सोचो और समझो कि लेक्झीन पावडर कितना इंपॉर्टेंट होता है कि लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल करने से जो रोग या बीमारी मुर्गियों के शरीर में हो दोस्तों वह अपने आप ठीक हो जाती है, या वह बीमारी अगर सेकंड स्टेप पे हो दोस्तों तो उसकी तीव्रता बढ़ती नहीं है। और अगर हमारी मुर्गियों में बीमारी है ही नहीं दोस्तों तो बीमारी आने में बहुत समय लगता है, यानी हमारी मुर्गी सेहतमंद सौ प्रतिशत रहती है। तो दोस्तों इस तरह से एक बात और सुनिए कि लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल एक लीटर में दो से ज़्यादा, दो या ज़्यादा से ज़्यादा ढाई ग्राम लेक्झीन पावडर सुबह छः से लेके सात के समय में देना है। लेक्झीन पावडर पंद्रह दिनों में दो ही बार देना है, कंटिन्यूस दो दिनों में दोस्तों, यानी महीने में चार दिन। और लेक्झीन पावडर आप जब दे रहे हैं दोस्तों उसके पहले यानी कि उनसे अगले दिन या पिछले दिन आपको कौन सी भी मेडिसिन का इस्तेमाल नहीं करना है। और दोस्तों एक बात कि लेक्झीन पावडर का वैसा तो कोई बड़ा वहां पर साइड इफेक्ट नहीं है, इसलिए दोस्तों लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल अभी तक आपने नहीं किया होगा तो आप लेक्झीन पावडर का इस्तेमाल आपकी मुर्गी में मुर्गियों में करिए दोस्तों, क्योंकि लेक्झीन पावडर को ब्रह्मास्त्र यूं ही नहीं कहा जाता दोस्तों, क्योंकि बीमारी आने से पहले और बीमारी आने के बाद एक ही मेडिसिन है कि जो बीमारी समझ में आए या ना आए आपको सौ प्रतिशत वहां पर सुरक्षा कवच प्रोवाइड करता है यानी देता है दोस्तों। तो यह था दोस्तों लेक्झीन पावडर का पूरा वीडियो। आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। वीडियो पसंद आया होगा तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए दोस्तों और ज़्यादा से ज़्यादा ज़रूरतमंद दोस्तों में शेयर कीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Insta पर लिंक भी शेयर कीजिए दोस्तों। और साथ ही में एक बात है दोस्तों कि सब्सक्राइब आपका हर बार रहता है, इसलिए वीडियो की दाईं तरफ निचली साइड को आ जाइए दोस्तों, वहां पर एक निशान दिखेगा, लाल निशान दोस्तों, उसको टच कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो जाएगा। और बगल में एक घंटे आएंगे दोस्तों, उस घंटी को टच करके ऑल इस नोटिफिकेशन को अगर ऑन कर देंगे दोस्तों तो आने वाला हर वीडियो आपको वहां पर जल्दी से जल्दी मिल सकता है, जिससे कि कोई दुर्घटना या वहां पर जो शिकायत समस्या आने से पहले दूर भी हो सकती है दोस्तों। तो दोस्तों यह था पूरा लेक्झीन पावडर का विस्तृत वीडियो दोस्तों। यह वीडियो और ऐसे ही नए नए वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त uday lad आपके चहीते चैनल INDIAN MURGIPALAN में आपको सदैव मिलता रहूंगा। नया वीडियो, नई कंसेप्ट और एक नई बीमारी की जानकारी लाने तक मेरे हर मुर्गी पालक भाई और किसान भाई का तहे दिल से बहुत बहुत आभार।